नमस्कार जी सभी का वेलकाम है चोपडा डेरी फारम के यूट्यूब चैनल में जैसे कि आप सबने लाइव देखा था कि हमने दो दिन पहले लाइव वीडियो में दिखाई थी आपको ये सभी तीनों की दीन का आउस जो कि हमारे पास सेल के लिए अवेलेबल थी और इस वीडियो में हम आपको इनकी पूरी डिटेल देने जा रहे हैं क्या रेट रहेगा और क्या लक्टेशन है ये तीनों काउस जो हैं सेकिन लक्टेशन की हैं और बड़िया बॉडिवेट है बड़िया अर्डर क्वाल्टी है एक काउस ने काविंग कर दिये जो सेंटर में ब्लैक वाली है और ये डैनमार्क के 40 116 सीमन की है खुद इसके टर्मिनेटर का कन्वेंशनल सीमन लगा और साथ में जो वाइट काउ दिखाएंगे इसके बाद में वो यूनियर के सीमन की है ये वाली वाइट ब्रीड में बहुत अच्छी थी 15 दिन कच्ची थी अभी सेकिंड लक्टेशन में 30 प्लस मिल्क कपैस्टी 30 से 35 मतलब फस्ट में रही है तो अभी सेकिंड में बच्चा देगी और हमारा आप एक चीज़ देख लेना जितना भी हम बताएंगे मिल्क कपैस्टी उतना ही बताएंगे जितना एनिमल की पावर होगी देने की ये नहीं कि हम 50 लिटर बोल दें तो वो जाके 35 करे ऐसी बात नहीं होगी तो बकी गाएं देखके भी आपको जज्जमेंट हो ज चैनल है चोपड़ा डेरी फार्म आप सर्च करोगे तो आ जाएगा तो इसके बाद जो फर्स्ट नंबर पे बड़ी अडर वाली काव है यह तकरीबन 45 दिन में काविंग करने वाली है यह एबिस के पैनी मेकर के सीमन की है तो इसकी फेस कॉलिटी बगएर देख लीजिए क कि अगर यह अधर स्टेट में जा रही है तो मुझे पता है कि 40 लिटर वाली वह वहां जाके 35 करना चाहे तो भी अच्छा है क्योंकि 4-5 लिटर लेक्टेशन में कम हो जाता है जब दूसरी स्टेट में अनिमल जाता है और जो ब्रीड करेक्टर्स हैं वो पैच्ची आपको शुरू हो चुका है मौसम तो इसी बीच में क्या है हमारी खरीदी जो फार्मों से और भी बढ़ जाती है जो अच्छे हैवी मिलकर काउज हैं जो आपने पिछले 2-3 महिनों में इतनी नहीं देखी होंगी हमारे पास क्योंकि गर्मी के टाइम पे हम लोग भी अवाइड कर आप कभी भी ट्रेवल कराओगे एनिमल को तो मतलब स्ट्रेस की वज़े से जो फीवर होता है बुखार आ जाता है गर्मी की वज़े से तो वो नहीं आएगा ट्रेवलिंग में और एनिमल आप कहीं भी ऑल आवर इंडिया महराष्टरा गुजरात हैदराबाद करनाटका कह जो कि मेडियम बजट हो जो कि आम किसान के घर पे अगर किसी ने 20 लिटर वाली गाएं रखनी है तो वैसी भी मिलेगी आपको हमारे यह यह नहीं है कि हाई लेवल का ही हाई ब्रीड का ही एनिमल मिलेगा क्योंकि हाई लेवल ब्रीड अच्छी लेनी है तो डेड़ लाग त जाता है कोई बड़ी बात नहीं है पर चोटा किसान जो होता है जिसने घर पे गाएं 1820 लिटर की भी रखनी है क्रॉस में भी रखनी है तो उसको इतना ब्रीडिंग से नहीं होता दूद लेने से मतलब है तो उसको 70-75 की रेंज 80 की रेंज वाली गाएं उपलब्द कराना भी हमारा मोटीव है कि वो भी आपको अवेलेबल करके ही देंगे तो बाकी काफी टाइम से हमारी वीडियो नहीं आई थी क्योंकि इंस्टाग्राम पे चोप्राडेरी फारम हमारा चैनल है उसमें शौट वीडियो चलती रहती है और जो जो वीडियो हमारी अपलोड होती ह फार सेल के लिए भी वो सेल हो जाता है साथ साथ में स्टॉक तो यूट्यूब पे वीडियो बनाने का भी एक तो इतना टाइम मिलता नहीं है बट ये भी मैं एक चीज मानता हूं कि जो फारमर्स हमारे साथ पहले से यूट्यूब से जुड़े हुए है तो वो भी मतलब द का ही आपको वादा करता हूं कि आने वाले टाइम में डेली का एक शॉट वीडियो जरूर अपलोड होगा काउस का जो जो सेल के लिए वेलबल होंगी और कुछ इंफोमेटिव आप अगर वीडियो चाते हो तो आप कमेंट करके बता सकते हो तो हम वैसी वीडियो भी इंफ प्राइमेट फीड अवेलिबल है और किसी के पास खुद की बनाने के लिए कुछ अपना मतलब करते हैं तो ड्राइ काउस के हिसाब से अलग फीड मिल्किंग काउस के हिसाब से अलग फीड और उनका अलग-अलग कैलशियम लेवल तो मतलब यह सारी चीजे बहुत लंबा चला जाता है एनिमल जैसा होगा उसी के इसाब से उसकी फीड होगी कैसा उसका टाइम है प्रेगनेंसी का है ट्रांजिशन का है काविंग का है तो वैसी ही उसके डाइट चलेगी और दीरे-दीरे जो फार्मिंग लाइन में आता है तो वो दीरे-दीरे इन चीजों से वाक तो आपको पता होना चाहिए कि इसमें क्या problem आएगी और कैसे solution करना है तो बाकी आप लोग सभी बताना कि आपको कैसी लगी हमारी ये काउस जो की average इनका rate भी बता रहा हूं डेड़ लाक रुपे की average पुठा और 35 लिटर से 40 लिटर के बीच की काउस तो वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट करके जुरूर पताना धन्यवाद सभी का